इस समय हम स्थलमंडल का महत्वपूर्ण टॉपिक पृथ्वी की आयु को समझ रहे हैं। इस टॉपिक से संबंधित हमने पिछले कुछ वीडियोस बनाए हैं जिसमें हमने भूमिका, धार्मिक संकल्पना, सागरीय लवणता तथा तलछट के जमाव एवं अपरदन तथा चंद्रमा की ज्वारीय शक्ति के आधार पर पृथ्वी की आयु को जानने का प्रयास किया है। इसके साथ साथ हमने पिछले वीडियोस में लॉर्ड केल्विन की भी संकल्पना देखी है कि लॉर्ड केल्विन किस प्रकार पृथ्वी के तापमान में ह्रास दर के आधार पर पृथ्वी की आयु को बताने का प्रयास कर रहे हैं। इसी श्रृंखला में हम आज अपने इस वीडियो में देखेंगे कि रेडियो सक्रिय तत्वों के आधार पर पृथ्वी की आयु को किस प्रकार जानने की कोशिश की जाती है और इसके साथ साथ हम इसमें एक निष्कर्ष भी क्या निकाल सकते हैं उस पर भी थोड़ी सी चर्चा करेंगे। इस टॉपिक का ये मेरा आखिरी वीडियो है। इस टॉपिक से संबंधित जो भी नोट्स हैं वो पीडीएफ फाइल के रूप में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध हैं। इस टॉपिक से संबंधित जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके लिए बन सकते हैं वो सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आप पीडीएफ फाइल के रूप में जाकर के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं कि रेडियो सक्रिय तत्वों के आधार पर पृथ्वी की आयु को किस प्रकार कैलकुलेट करते हैं। रेडियो सक्रिय तत्वों के आधार पर पृथ्वी की आयु की गणना। देखिए, सबसे पहले हम देखेंगे कि ये भौतिक जगत किससे मिलकर बना है? पदार्थ से। पदार्थ छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना होता है और कण अणुओं से तथा अणु परमाणु से मिलकर बने होते हैं। ठीक है, हमने क्या बताया? पदार्थ, पदार्थ का छोटा रूप कण, कण से छोटे अणु और अणु से छोटा परमाणु। कोई भी परमाणु हो उसकी एक संरचना होती है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? परमाण्विक संरचना।
क्या बोलते हैं? परमाणविक संरचना। जब हम परमाणविक संरचना की बात करते हैं तो किसी भी परमाणु में एक नाभिक होता है। क्या होता है? नाभिक। इस नाभिक को हम लोग क्या बोलते हैं? न्यूक्लियस। इस नाभिक में दो महत्वपूर्ण कण होते हैं, जिसमें एक को हम लोग बोलते हैं प्रोटॉन और दूसरे को हम लोग क्या बोलते हैं? न्यूट्रॉन। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन ये कहां पर पाए जाते हैं? किसी भी परमाणु के नाभिक में। और इसके चारों तरफ कौन चक्कर लगाता है? इलेक्ट्रॉन। इसके चारों तरफ कौन चक्कर लगाता है? इलेक्ट्रॉन। तो हमने क्या बताया? किसी भी परमाणु के नाभिक में अगर हम उसकी परमाणविक संरचना को जानने की कोशिश करेंगे तो उसके मध्य में एक नाभिक होता है। इस नाभिक को हम लोग क्या बोलते हैं? न्यूक्लियस भी बोलते हैं, जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं और इसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। देखिए, प्रोटॉन पर धन आवेश होता है। क्या होता है? Positive charge. Neutron neutral होता है और इलेक्ट्रॉन पर क्या होता है? माइनस या ऋण आवेश होता है। देखिए, कुछ तत्व ऐसे हैं जो स्थायी हैं। स्थायी कौन से तत्व हैं? जिनके नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का जो अनुपात है ये वन यानी एक होता है। ठीक है, कुछ तत्व ऐसे हैं जिनमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का जो अनुपात होता है ये एक अनुपात एक से अधिक, हम ये भी कह सकते हैं एक अनुपात डेढ़ तक होता है। ऐसे तत्व जिनके नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का अनुपात एक नहीं होता है, ऐसे तत्व अस्थायी क्या होते हैं? अस्थायी और भारी नाभिक लिए हुए होते हैं। हमने क्या बताया? ऐसे तत्व जिनके नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का अनुपात एक न होकर के एक से डेढ़ तक होता है, ऐसे तत्वों के जो नाभिक होते हैं वो अस्थायी और भारी होते हैं। ऐसे तत्व स्थायित्व पाने के लिए, क्या पाने के लिए? स्थायित्व पाने के लिए इनके नाभिक से लगातार अल्फा, बीटा और गामा किरणें निकलती रहती हैं। इसके साथ साथ बड़ी भारी मात्रा में ऊष्मा भी निकलती रहती है। ऐसे तत्वों को रेडियो एक्टिव तत्व कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रेडियो एक्टिव तत्व कहा जाता है। इसकी खोज 1903 ईस्वी में 1903 ईस्वी में मैडम क्यूरी ने की थी। और ठीक एक साल बाद एक दूसरे विद्वान आते हैं जिनका नाम था रदरफोर्ड। रदरफोर्ड ने 1904 ईस्वी में इन्हीं रेडियो एक्टिव तत्वों के आधार पर पृथ्वी की आयु या चट्टानों की आयु को कैलकुलेट करने की कोशिश की है। तो हमने क्या बताया कि, कि रे-, रेडियो सक्रिय तत्वों के आधार पर हम पृथ्वी की आयु को कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि रेडियो एक्टिव तत्व क्या होते हैं। तो हमने क्या बताया कि पदार्थ है, पदार्थ कणों से मिलकर बना है, कणों कण अणुओं से और अणु परमाणु से मिलकर बने हैं, और प्रत्येक परमाणु की एक परमाणविक संरचना होती है जिसे हम लोग एटॉमिक स्ट्रक्चर भी बोल देते हैं। और इसमें एक केंद्रक होता है, इस केंद्रक को न्यूक्लियस बोलते हैं। न्यूक्लियस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पार्टिकल्स होते हैं और इसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं या घूमते रहते हैं। प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज, न्यूट्रॉन पर न्यूट्रल चार्ज और इलेक्ट्रॉन पर निगेटिव चार्ज होता है। फिर हमने आपको क्या बताया कि कुछ ऐसे तत्व हैं प्रकृति में जिनके नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का अनुपात एक होता है, ऐसे तत्व स्थायी तत्व होते हैं। लेकिन कुछ तत्व ऐसे होते हैं जिनके नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का अनुपात एक अनुपात एक से अधिक होता है। ऐसे नाभिक अस्थायी एवं भारी होते हैं। ऐसे नाभिक लगातार अपने नाभिक से अल्फा, बीटा और गामा किरणों को निकालते रहते हैं। ऐसे तत्वों को रेडियो सक्रिय तत्व कहा गया और इसकी खोज मैडम क्यूरी ने की और ये 1903 ईस्वी में की थी। इसके बाद रदरफोर्ड आते हैं और रदरफोर्ड 1904 ईस्वी में इन्हीं रेडियो सक्रिय तत्वों के आधार पर चट्टानों एवं पृथ्वी की आयु को कैलकुलेट करते हैं। देखिए, प्रकृति में दो तत्व, हमने क्या बताया, दो तत्व। पहला क्या है, यूरेनियम, और दूसरा महत्वपूर्ण तत्व क्या है, थोरियम। यूरेनियम और थोरियम महत्वपूर्ण रेडियो एक्टिव तत्व हैं। और हमने अभी बताया इनका नाभिक कैसा होगा, अस्थायी होगा, और नाभिक क्या होगा, भारी होगा। परिणाम स्वरूप इनके नाभिक से अल्फा, बीटा और गामा तथा बड़ी भारी मात्रा में क्या है, ऊष्मीय ऊर्जा भी निकल रही होगी। ठीक है, तो जो यूरेनियम होता है, वैज्ञानिकों ने क्या देखा कि इसका लगभग एक दशमलव छह सात भाग, लगभग एक दशमलव छह सात भाग ये दस करोड़ वर्ष में, कितने वर्ष में? दस करोड़ वर्ष में ये क्या होता है? सीसे में बदल जाता है। किसमें परिवर्तित हो जाता है? सीसे में परिवर्तित हो जाता है। हमने क्या बताया कि महत्वपूर्ण रेडियो एक्टिव तत्व क्या है? यूरेनियम और थोरियम। फिर मैं क्या कह रहा हूं कि एक निश्चित समय अवधि में यूरेनियम का एक दशमलव छह सात भाग दस करोड़ वर्ष में सीसे में परिवर्तित हो जाता है। तो यदि हमें चट्टानों में सीसे की मात्रा का पता लगाएं, हमने क्या बताया, यदि हम चट्टानों में सीसे की मात्रा का पता लगाएं तो हम ये जान सकते हैं कि ये सीसा यूरेनियम से कितने दिनों में परिवर्तित हुआ होगा। इस आधार पर यह माना गया है कि आज से लगभग एक अरब पचास करोड़ वर्ष पूर्व, कितना? एक अरब पचास करोड़ वर्ष पूर्व रेडियो सक्रिय तत्व अस्तित्व में आए। कितने समय पहले? एक अरब पचास करोड़ वर्ष पूर्व रेडियो सक्रिय तत्व इस पृथ्वी पर क्या हुआ? अस्तित्व में आए। और इस आधार पर वैज्ञानिकों ने क्या माना है कि पृथ्वी की उम्र लगभग दो अरब से तीन अरब वर्ष तक है। ठीक है, तो हम क्या कह रहे हैं कि रेडियो सक्रिय तत्वों के आधार पर वैज्ञानिकों ने जो पृथ्वी की आयु को कैलकुलेट किया है वो कितना माना है? दो अरब से तीन अरब वर्ष के मध्य। ठीक है, अंत में हम क्या देखते हैं? निष्कर्ष। निष्कर्ष में हम ये देख सकते हैं कि उपरोक्त संकल्पनाएं जो पृथ्वी की आयु के संबंध में, चाहे वो भूमिका हो, चाहे वो धार्मिक संकल्पना हो, या सागरीय लवणता या तलछट, अपरदन, चंद्रमा की ज्वारीय शक्ति या लॉर्ड केल्विन की ही संकल्पना क्यों न हो, इन सभी संकल्पनाओं में रेडियो सक्रिय तत्वों के आधार पर पृथ्वी की आयु की गणना ज़्यादा तर्कपूर्ण है और आज वैज्ञानिक इसे सहज स्वीकार भी करते हैं। ये हमारा क्या हो सकता है, निष्कर्ष हो सकता है। तो ये मेरा पृथ्वी की आयु के संबंध में ये मेरा आखिरी वीडियो था। इससे संबंधित जो भी नोट्स हैं, जो भी क्वेश्चन हैं, वो सारे क्वेश्चन पीडीएफ फाइल के रूप में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हैं, आप जा करके वहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। अंत में मैं यही कहूँगा कि आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद, नमस्कार।